आसिमा हिमान्शी का गाना खयाल रख्यागर 10 जून को आने वाला है और ऐसे में इस गीत का एक नया पोस्टर लॉंच होया है बहुत ही खुबसूरत केमिस्ट्री लग रही है आसिमा हिमान्शी की कैसा है यह पोस्टर मैं हीना कुमावत आपको फिल्म इंडो पर बताऊंगे लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे कर खयाल रख्यागर का पोस्टर आया देसी मुजी फैक्टरी ने शेयर किया आसिम ने शेयर किया लेकिन हिमान्शी ने शेयर क्यों नहीं किया इस बात की चर्चाय हो रही लेकिन अब जो है हिमानशी ने इस गाने का एक नया पोस्टर शेयर किया है खयाल रख्याकर 10 जून बहुत ही प्यारा पोस्टर है और दोनों की कैमेस्ट्री वाकई में बहुत अच्छी लग रही है और उन्होंने भी उसी मैसेज के साथ जिस मैसेज के साथ कलासेम ने शेयर किया था आफ्टर दिस सक्सेस ऑफ कला सोना नहीं वी आ बैक विद खयाल रख्याकर फीचरिंग मी एंड आसम रियाज उन्होंने आसम को टैग किया है ब्यूटिफुली संग बाइ प्रीत इंदर म्यूजिक प्रड्यूस बाइंशुल लेबल देशी म्यूजिक फैक्टरी और डेरेक किया है गुरिंदर बावा नहीं जिन्होंने कला सोना नहीं किया था और अब जो है यह गाना आयम रज़त नागपाल का इसमें म्यूजिक है 10 जून को देखने को मिलेगा और उससे पहले इस पोस्टर को शेयर किया गया है मैं आपको क्लोज अप करके पोस्टर दिखाती हूँ कि इन दोनों की केमिस्ट्री जो है कल भी जो पोस्टर था उसमें इन दोनों की केमिस्ट्री वाकई में कमाल की लग रही थी और आज का जो पोस्टर है उसमें भी इन दोनों की केमिस्ट्री वाकई में अच्छी लग रही है आसिम और हिमानुशी तो यह नया पोस्टर है गाने का ख्याल रख्या कर जो आ रहा है हाला कि इन दोनों को लेकर काफी चल्चाए हो रही है कहीं तरीके की चल्चाए हो रही है कि दोन कि दोनों के तरफ से ओफिशल बयान का जो है हर कोई इंतजार कर रहा है मैं आपको पहले कल का भी पोस्टर दिखाती हूँ जिसमें आसिम जो है हिमानची को चूडिया पहना तोई नजर आ रही है ये और एक आज का पोस्टर दोनों में ही बहुत खुबसूरत के मैस्टर और ये गाना जो है दस तारिक को रिलीज हो जाएगा और हर जो फैन है आसिम का हिमानची का आसिमानची का वो इस गीत का इंतजार कर रहा है तो पोस्टर देखके तो मुझे लग रहा है कि गाना बहुत ही खुशूरत होगा आपको क्या लगता है कमेंट जरूर कीजेगा लेकिन उससे पहले चानल को सब्सक्राइब करना मत पुलिएगा